पश्चिम बंगाल में मादुर्गा का लज्जा पंडाल लगाया गया मादुर्गा की आखे धकी हुई है कोलकता के आरजी कर मेडिकल कॉलेज अस्पताल में डॉक्टर बिटिया के साथ हुई जगन्ने अपरात को दिखाता पंडाल मुख्यमंत्री ममता बैनरजी के सिस्टम पर तमाचा है इधर पश्चिम मंगाल की मुख्यमंत्री ममता बैनरजी नवरात्रों में अपनी 6 चमकाने में लगी है आज हम आपको दो ऐसे वाक्यों को दिखाएंगे जिसे देख कर आपको ममता सरकार की असलियत समझ में आ जाएगी TMC भी इसे नकार नहीं पाएगा और उनने ताओं को कही मूँ छिपाना हो तो वो बिल्कुल छुपा सकते हैं लेकिन पहले इस खबर को सुन लें चलिए खबर की शुरुआ करते हैं नमस्कार दर्शकों आप देख रहें अच्या न्यूस और मैं हूँ आप सभी के साथ रंचनाव पात ध्याएगे पश्चिम बंगाल में एक तरफ मादुर्गा के पंडाल में ममता सरकार की असलियत बया हो रही है तो दूसरी तरफ ममता बैनर जी अपनी 26 सुधारने में लगी है अब तक अगस्त 2024 को पश्चिम बंगाल में आरजी कर मेडिकल कॉलेज अस्पताल में डॉक्टर बिटिया के साथ हुए जगरन अपरात के मामले में नयाएं नहीं मिला है और ममता बैनर जी नवरात्रो में माद दुरगा के साथ करीबी को दर्शाने की कोशिश कर रहे है कोलगता के आरजी कर मेडिकल कॉलेज अस्पताल में डॉक्टर बेटी के साथ जो कुछ हुआ उसने पूरे देश को हिला दिया इस मामले में लंबे समय तक हरताल पर रहे डॉक्टर अब तक निराश और हताश है आज पूरा देश हताश है पिछले दिनों राज्य सरकार की पहल पर डॉक्टरों ने हरताल तो खत्म कर दी थी लेकिन आब उन्होंने फिर से हरताल पर जाने की घोशना की और ये दर्द अब दुर्गा पंडालों में भी दिख रहा है ये वही पश्यम बंगाल है जिस राज्य की नवरात्री दुर्गा पूजा पूरी दुनिया में मशोर है जहां मा के इस्तिवहार को भविस्तर पर मनाया जाता है लेकिन इस बार ममता सरकार की अंधी सरकार ने उस पर पानी फेर दिया नियाए ववस्था जग जाहिर हो गई है इस वर्ष की पूजा ने एक गमगीन मूड ले लिया है क्योंकि शहर बर के पंडाल विरोध के शक्त प्रतीमा लगाई गई है हलाकि इस प्रतीमा की पूजा नहीं की जाएगी और पूजा के लिए एक अलग पारंप्रिक मुर्ती रखी गई है बता दे कि पंडाल महिलाओं की सुरक्षा के बारे में जाग रूपता बढ़ाने के लिए मंच के रूप में काम कर रहा है इधर मंगाल के मुख्यमंत्री ममता बैनर जी अपनी इस वीडियो में मादुर्गा की मूर्टी पर पेंटिंग करती मिज़र आ रही है। दामन साफ करने में लगी है। बहराल आप इस पर क्या कहेंगे इस पूरी खाबर पर अपनी कॉमेंट जरूर्ट है। फिलाल के लिए इतना ही देखते रेट्सिय न्यूस धन्यवाद।